फिर से एक नए सिंप्लीफाई का इक्वेशन लेकर आपके पास हाजिर हो चुके हैं दोस्तों। आइए इस सिंप्लीफाई क्वेश्चन को देखते हैं और किस प्रकार से यहाँ पर बनाएंगे। X माइनस वाई बट्टा वाई माइनस एक्स के पावर 2020 है, तो इसको कैसे सॉर्ट आउट करेंगे, बहुत इजी तरीके से है दोस्तों। यहाँ पर हम गजब का रूल्स है, गजब का ट्रिक फॉलो करने वाले हैं। तो चलिए Video के साथ बने रहिएगा, ज़रूर हम यहाँ पर बताएंगे कि किस प्रकार से यहाँ पर सॉर्ट आउट यहाँ पर करने वाले हैं। तो चलिए इक्वेशन को अगर हम एक जैसा करेंगे तो इसमें कितने रिजल्ट आएंगे, यही हम यहाँ पर इस Video में ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर दोस्तों समझाएंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, दोनों को एक जैसा हम यहाँ पर करेंगे। तो दोनों को एक जैसा करेंगे तो कैसे करेंगे, आइए यहाँ पर समझते हैं और सिखाते हैं। तो दोस्तों इसको और इसको हम अलग-अलग तरीके से यहाँ पर लिखने का कोशिश करेंगे और आपको समझाने का कोशिश करेंगे। यहाँ पर क्या है दोस्तों, यहाँ पर x है तो इसको हम minus one into minus x कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और x भीतर में ही रह जाएगा। यहाँ पर माइनस का साइन, हम यहाँ पर माइनस का साइन देंगे। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, y जो दिया गया तो y के लिए हम करेंगे माइनस वन इंटू वाई कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, यह माइनस वाई निकल जाएगा। फिर माइनस वाई जब से निकलेगा तो यहाँ पर फिर से क्या हो जाएगा हमारा माइनस हो जाएगा। बटा में साइन देंगे और बटा में साइन देने के बाद इसको क्या करेंगे दोस्तों, उलट कर लिख देंगे, यानी माइनस एक्स और प्लस वाई हम यहाँ पर कर सकते हैं। अब इस पर क्या करेंगे, पावर दिया गया है 2020, हम पावर 2020 यहाँ पर कर देंगे। करने के बाद यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, यह चीज़ यहाँ पर सीखिएगा, ध्यान से सीखिएगा। यहाँ पर गजब का ट्रिक हम लगा रहे हैं। अब माइनस वन यहाँ भी है, माइनस वन यहाँ भी है, तो माइनस वन माइनस वन हम यहाँ पर क्या करेंगे, कॉमन निकाल लेंगे। तो माइनस वन यहाँ पर दोस्तों कॉमन यहाँ पर हम निकाल लेते हैं। जैसे यहाँ पर दोस्तों माइनस वन यहाँ पर कॉमन निकालेंगे, वैसे यहाँ पर भीतर में कितने बच जाएंगे, माइनस एक्स। कितने बच जाएंगे दोस्तों, माइनस एक्स। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर प्लस का साइन हो जाएगा। तब यहाँ पर गुना करेंगे तो फिर से हमारा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, इसीलिए यहाँ पर प्लस लिखे। अब यहाँ से माइनस वन कॉमन निकल चुका है तो इसको ब्रैकेट से हटाएंगे तो यह क्या हो जाएगा, प्लस वाई, बटा में डाल देंगे माइनस एक्स प्लस वाई कर देंगे। और इसके पावर में कितने दिए गए हैं दोस्तों, 2020, यहाँ पर 2020 लिख देंगे। अब ये कितना सुंदर, ये दोनों क्या हुआ आपस में कैंसिल आउट हो गया, कितना सुंदर यह जो है कट गया। कटने के बाद दोस्तों यहाँ पर कितना बचा, माइनस वन। अब माइनस वन के पावर जो है 2020 यहाँ पर करना है दोस्तों, तो 2020 कैसे करेंगे ये चीज़ देखिए। अगर हमें लिखा है कि minus one into minus one तो ये क्या होगा, प्लस एक। अगर लिखा गया minus into minus one into minus one, यहाँ पर देखिए दोस्तों दो लिखा गया है तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, लेकिन माइनस माइनस प्लस फिर प्लस माइनस माइनस ही होगा, यहाँ पर क्या होगा माइनस। इससे इस बात का पुष्टि हुआ कि जब संख्या सम में ले रहे हैं तो प्लस आ रहा है और संख्या जब विषम में ले रहे हैं तो कितना आ रहा है, यहाँ पर माइनस में आ रहा है। यानी कि यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर करेंगे और यह माइनस वन का क्यूब करेंगे तो जब क्यू करेंगे तो इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं और क्यू करेंगे तो इस प्रकार से, स्क्वायर लिखेंगे तो इस प्रकार से। अब यहाँ बेस में देखना है कि यहाँ पर पावर में सम संख्या कि विषम संख्या, तो ये जो सम संख्या है दोस्तों, तो सम संख्या जब भी टूटता है तो हमेशा प्लस में लेकर आता है, यानी कि यहाँ पर कितने आ जाएंगे प्लस एक, इसका सही आंसर आ जाएगा, है ना। काफ़ी गजब का ट्रिक दोस्तों। यहाँ पर ये स्टेप ना करके आप डायरेक्टली यहाँ पर उलट कर इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। माइनस कॉमन निकाल लेंगे तो ये कितने हो जाएंगे दोस्तों, माइनस एक्स और प्लस वाई हो जाएगा। आप इतना अगर स्टेप नहीं करते तो ये चीज़ कोई बात नहीं, यहाँ पर आप कर सकते हैं, यहाँ पर कुछ नहीं होता, यानी कि यहाँ पर क्या होता है, एक होता है, लेकिन हम दिखाने के लिए यहाँ पर कर दी माइनस एक्स प्लस वाई के पावर कितने हो जाएंगे 2020, बाकी ये ये कैंसिल हो जाएगा। तो ये स्टेप अगर आप नहीं करते तो डायरेक्टली ऐसे भी करके आप सॉर्ट कर सकते हैं अपने मैथमेटिक्स को। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नई इसी प्रकार के इक्वेशन के साथ। Video पसंद लगे लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना कभी भी ना भूलें। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.